नमस्कार and welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now Ukraine पर एक बहुत ही बड़ा आरोप लगाया है russia ने। russia ने ओपनली बोल दिया है कि यूक्रेन एक Dirty Nuclear Bomb बना रहा है और यूएसए ने हेल्प भी करनी स्टार्ट कर दी है। ये ऑफ कोर्स russia का क्लेम है। आप इंटरनेशनल मीडिया में देखोगे तो वहां पे लिखा हुआ है हर जगह कि ये सिर्फ russia का आरोप है, russia ने कोई यहाँ पर एविडेंस नहीं दिखाया कि जेन्युइनली यूक्रेन ने एक Dirty Nuclear Bomb चेरनोबिल में बनाना स्टार्ट कर दिया है। यहां पर आप देखोगे Russia without evidence says Ukraine making dirty bomb. अब अगेन यहां पे आप कह सकते हैं एविडेंस क्या दिखाया russia, यहां पर कुछ इसका एविडेंस होता है नहीं। देखिए ये बात भी ठीक है, ये भी बिल्कुल एक जस्टिफाइड आर्ग्यूमेंट होगी कि ये तो एक इंटेलिजेंस वाली बात होती है। russia यहाँ पर क्या दिखाएगा, फोटोज दिखाएगा या फिर कुछ जो इनके जासूस हैं उनके नाम बताएगा कि इस जासूस ने ये बताया है। तो russia के जो ये क्लेम्स हैं इनको ऑल टुगेदर रिजेक्ट कर पाना भी बहुत ही मुश्किल होगा और ये कोई बड़ी बात नहीं होगी कि यूएसए ने इस सब में यूक्रेन की हेल्प करना भी स्टार्ट कर दिया हो। russia ने यह भी क्लेम किया है कि US could help Ukraine to develop nuclear weapons. Now पहली बात तो यहाँ पे आपको समझना होगा कि डर्टी बॉम्ब होता क्या है, व्लादिमीर पुतिन इससे पहले क्या कह चुके हैं और क्या जेन्युइनली एक टाइम पर यूक्रेन के पास न्यूक्लियर वेपन्स थे और क्या उसका यहाँ पर कुछ रोल हो सकता है। सब कुछ यहाँ पे होगा क्रिस्टल क्लियर। Now सबसे पहले यहाँ पे आपको समझना होगा कि russia का जो सरकारी मीडिया है इन लोगों ने यह कहा है कि इनके इंटेलिजेंस सर्कल में एक बहुत ही रेप्यूटेड इंसान ने यह क्लेम किया है, मतलब कि रशियन गवर्नमेंट से ही एक ऑफिशियल ने यह क्लेम किया है कि यूक्रेन एक प्लूटोनियम बेस्ड डर्टी बॉम्ब बना रहा है, Dirty Nuclear Bomb बना रहा है। और यह पहली बार नहीं है जब russia की तरफ से यह आरोप आया है। आपको याद होगा जब ये वॉर स्टार्ट हुई थी उससे पहले व्लादिमीर पुतिन ने 24 फेब को एक स्पीच दिया था। उस स्पीच में उन्होंने ये कहा था कि हम यूक्रेन पर एक ऑपरेशन करेंगे, ये एक डीमिलिटराइजेशन वाला ऑपरेशन होगा। और इस स्पीच के बीच में पुतिन के मुंह से ये भी निकल गया था कि हम लोग जानते हैं कि यूएसएसआर की टेक्नोलॉजी को यूज करके यूक्रेन ने काफ़ी बार न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने की कोशिश भी करी है। हालांकि उसके बाद इन्होंने ये ऐड नहीं किया कि क्या यूक्रेन इसमें सफल हुआ था या नहीं हुआ था। वेस्टर्न मीडिया ने उस वक्त पुतिन के क्लेम को यह कह दिया कि पुतिन की एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है जिसमें उन्होंने ये कह दिया है कि Ukraine is on a path to nuclear bomb. Now अगर आप मुझसे पूछें कि क्या यूक्रेन जेन्युइनली एक न्यूक्लियर बॉम्ब बना रहा होगा, तो देखो न्यूक्लियर बॉम्ब बनाना जैसे कि आप समझ पाए होंगे एक बहुत ही डिफिकल्ट प्रोसेस होता है। इसके लिए आपको प्लूटोनियम को एनरिच करने की फैसिलिटी चाहिए होती है, आपके पास सेंट्रीफ्यूजेस होने चाहिए। इन सब का कोई भी एविडेंस यूक्रेन के पास नहीं मिला है, तो मोस्ट प्रॉब्ली यूक्रेन एक प्रॉपर न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं बना रहा। हो सकता है कि ये एक डर्टी बॉम्ब बना रहे हो। Now dirty bomb क्या है ये जानने से पहले यहाँ पर यह भी जान लो कि क्या यूक्रेन के पास इतिहास में एक बार न्यूक्लियर वेपन्स थे या नहीं। इसको लेकर काफ़ी मिसअंडरस्टैंडिंग भी है आज के समय। देखिए आप सबको पता होगा कि 1991 में यूएसएसआर टूट गया था और यूएसएसआर का ही पार्ट था एक टाइम पर यूक्रेन। अब आप इमेजिन कर सकते हैं कि जब ये पूरा हिस्सा एक ही देश था, तब उस वक्त यूक्रेन की धरती पर भी न्यूक्लियर मिसाइल्स डिप्लॉय किए गए थे डिफेंस पर्पस के लिए। फिर अचानक से यहाँ पर जब देश टूट गया, सडनली देश टूट गया, तो कुछ न्यूक्लियर मिसाइल यूक्रेन में ही रह गए। और ना सिर्फ यूक्रेन में, इंटरेस्टिंगली कुछ न्यूक्लियर मिसाइल कजाकिस्तान में, उज्बेकिस्तान, इन कंट्रीज में भी रह गए थे। और सिंस रशिया ने क्लेम कर दिया कि सारे न्यूक्लियर वेपन्स बिलोंग करते हैं रशिया को, रशिया ही अकेली एक न्यूक्लियर वेपन कंट्री बन के उभरेगा after the fall of USSR. तो उसके बाद देखा गया कि 1994 में अंडर द बुदापेस्ट मेमोरेंडम एक आपके लिए एग्रीमेंट हुआ था, उसके under Ukraine, Kazakhstan, various countries ने जो यूएसएसआर के टाइम के न्यूक्लियर मिसाइल थे ये वापस दे दिए रशिया। अब ये बात सुन के कई लोग कहते हैं कि this is such a foolish move, ऐसा करने की क्या जरूरत थी, न्यूक्लियर मिसाइल अपने पास रखते, आपको तो बिना कुछ किए न्यूक्लियर मिसाइल मिल रहे थे, this was such a blunder. देखो यहाँ पे आपको ये समझना होगा कि यूक्रेन के पास जो न्यूक्लियर मिसाइल थे, जो कजाकिस्तान के पास भी थे, ये बेसिकली यूजलेस थे रशिया के कोड्स के बिना। इस पर एक बहुत ही अच्छी एक रिपोर्ट भी पब्लिश करी गई है, the myth of Ukraine's deterrent. In missiles को लॉन्च कैसे करना है, इनका विस्फोट कैसे होगा, इन सब के कोड्स, कोडेक्स सब कुछ मॉस्को के पास थे। यहाँ पे आप देखोगे लिखा है Moscow retained complete command and control and Kiev never had access to the authorization code necessary to launch them. तो आप कह लीजिए यूक्रेन के पर्सपेक्टिव से वो मिसाइल डमी ही थी। यूक्रेन अगर उन मिसाइल को रखता भी अपने पास तो आज के समय जो वॉर चल रही है उसमें उसका जीरो इंपैक्ट होता। हाँ, मैं यहाँ पर यह जरूर ऐड करूंगा कि जब रशिया ने फिर 2014 में यूक्रेन से क्राइमिया छीन लिया, उसके बाद यूक्रेन ने कहा कि ये बुदापेस्ट मेमोरेंडम की वायलेशन हुई है, क्योंकि 1994 में यूक्रेन को एटलीस्ट इतनी एश्योरेंस दी गई थी कि अगर यूक्रेन न्यूक्लियर मिसाइल जो इनके पास पड़े हुए हैं रशिया को वापस कर देता है तो उसके बदले में रशिया इंश्योर करेगा कि यूक्रेन पर कभी in the future nuclear attack ना हो जाए। इवन दो यूक्रेन के पास कभी प्रॉपरली न्यूक्लियर मिसाइल थे नहीं, ये लोग मानते हैं कि रशिया ने इनके साथ 1994 में छल किया था, झूठ बोल के इनसे मिसाइल वापस ले लिए थे, और इसलिए अब रशिया के हिसाब से यूक्रेन ने एक Dirty Nuclear Bomb बनाना स्टार्ट कर दिया है। अब Dirty Nuclear Bomb क्या होता है, देखिए आप इमेजिन करिए एक न्यूक्लियर पावर प्लांट से जो भी रेडियोलॉजिकल आपके पास कोई वेस्ट निकलता है, आपके पास प्लूटोनियम है, वहां पे जो भी रेडियो एक्टिव मटेरियल आपको मिलता है जिससे ह्यूमन बॉडी को नुकसान हो सकता है, आप उस सबको इकट्ठा करते हैं और उसके आसपास डायनामाइट्स, जो भी आपको एक्सप्लोसिव डिवाइस मिलते हैं, इस सब का एक बहुत ही बड़ा डिवाइस बना लेते हैं, एक बॉम्ब बना लेते हैं। इसको कहा जाता है एक डर्टी बॉम्ब। डर्टी बॉम्ब बहुत ज़्यादा अनऑर्गेनाइज्ड होता है, ये एक न्यूक्लियर बॉम्ब की तरह एक्सप्लोर नहीं करता, ठीक है। न्यूक्लियर बॉम्ब एक अपने आप में आप कह लीजिए बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी का रिजल्ट होता है, उसको बनाने में भी काफ़ी टाइम लगता है। एक डर्टी बॉम्ब आप देसी लैंग्वेज में आप कह लीजिए बस एक जुगाड़ टाइप की चीज़ होती है जिसका मेन काम होता है डर फैलाना।
एक Dirty Nuclear Bomb को कहीं पे विस्फोट किया जाएगा तो वहां पर न्यूक्लियर मटेरियल से कम डैमेज होगा, जो एक्चुअल यहाँ पे डैमेज होने वाला है वो डायनामाइट्स और एक्सप्लोसिव से ही होगा। हाँ बिल्कुल, ये इंपैक्ट बिल्कुल होगा कि आसपास सिंस रेडिएशन बहुत ज़्यादा फैल जाएगा तो उससे लोग डरा हुआ महसूस करेंगे, उससे तो आप कह लीजिए पैनिक फैल जाएगा और हो सकता है कि एक आर्मी जो एडवांस कर रही है ये कुछ समय के लिए रुक जाए। तो कम शब्दों में डर्टी बॉम्ब कहीं से भी उतना डेंजरस नहीं होता जितना एक एक्चुअल Nuclear Bomb होता है। अब russia अपनी तरफ से ये क्यों कह रहा है कि यूक्रेन एक डर्टी बॉम्ब तैयार कर रहा है, इसके दो रीजन हो सकते हैं। पहला रीजन ये है कि ये अपने सैनिकों को एक मैसेज सेंड कर रहे हैं कि कल को तुम्हें अगर मान लो यूक्रेन के अंदर न्यूज मिलती है या फिर तुम्हारे सामने क्योस फैल जाता है, यूक्रेनियंस कहते हैं कि अरे यहाँ पर तो रेडिएशन फैल गया, Nuclear Bomb का विस्फोट हुआ है, तो एक बार चेक कर लेना, कोई बड़ी बात नहीं है कि ये Dirty Nuclear Bomb भी हो। दूसरी बात यहाँ पर यह भी है कि शायद russia यहाँ पर एक प्रीटेक्स्ट बना रहा है एक न्यूक्लियर स्ट्राइक का। ये यहाँ पर ऑलमोस्ट आप कह लीजिए एक रीजन बना रहे हैं कि कल को इनको भी न्यूक्लियर स्ट्राइक करनी हो तो उसके पीछे इनके पास प्रॉपर रीजन हो, प्रॉपर रैशनल हो। क्योंकि याद रखिएगा जिस तरीके से इंडिया ने नो फर्स्ट यूज वाली पॉलिसी अपना रखी है, वैसी पॉलिसी russia की नहीं है। russia की न्यूक्लियर स्ट्राइक जो कमांड है ये ऑलरेडी अलर्ट पे है। और सिंस प्रीवियस वीडियो में जैसे मैंने आपको बताया था, अब वेरियस कंट्रीज से वॉलंटियर्स खुद ही यूक्रेन में जा रहे हैं यूक्रेन की हेल्प करने के लिए। ये सब देखकर पॉसिबल है, मैं अभी भी कहूंगा पॉसिबल है कि russia एक बार को न्यूक्लियर ऑप्शन यहाँ पर यूज करे। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के समय ये टॉपिक सिंस काफी न्यूज में है, कोई बड़ी बात नहीं है कि किसी भी एग्जाम में ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए। क्वेश्चन ये है कि यूनाइटेड नेशंस हर साल international day against nuclear test किस दिन ऑब्जर्व करता है? बिल्कुल जैसे आप समझ पा रहे होंगे, इस दिन यूएन बात करता है कि दुनिया भर में किसी भी कंट्री को न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करने चाहिए। आपको बताना है कि किस डेट को यह ऑब्जर्व किया जाता है, फर्स्ट जनवरी, नवंबर थर्ड, ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त या फिर ट्वेंटी नाइन्थ सितंबर। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर करेंगे उनके आंसर को मैं हार्ट दे दूंगा। वैसे मुझे अजीब लग रहा है इस साल जब ये डे, अ, यूएन ऑब्जर्व करवाएगा तो कई देश कहेंगे कि देखिए <laughs> ये तो बात गलत है, क्योंकि यूक्रेन का हाल देखकर एक बार तो न्यूक्लियर टेस्ट कर ही दो, Nuclear Bomb बना ही दो, क्योंकि अगर आपके पास Nuclear Bomb नहीं है तो russia जैसा कंट्री आपको अटैक कर सकता है। तो खैर the future of the world is, uh, quite uncertain. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार एक प्रॉपर अटेम्प्ट देना चाहते हैं यूपीएससी एग्जाम के लिए तो कमेंट सेक्शन में जाओ, पिन कमेंट में मिलेगा आपको ये लिंक, यूपीएससी वाले लिंक पे करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे ये यूनिक कॉम्बो पैकेज जिसके अंदर आप प्रीलिम्स, अ, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं इन अ सिंगल परचेज। ये सारे कोर्सेज Unacademy पे जाकर अलग-अलग अपनी कार्ट पे डालोगे, फिर परचेज करोगे, you will have to pay ten to fifteen thousand rupees extra. Combo में आपकी सेविंग होती है। तो क्लिक करिए पिकअप प्लान पर। और अगर आपके पास अभी टाइम है, अगर मान लीजिए दो तीन साल का टाइम है, आराम से दो हज़ार पच्चीस में एक प्रॉपर जेन्युइन अटेम्प्ट देना यूपीएससी का, तो आप चौबीस या फिर छत्तीस महीने का जो कोर्स है ये कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है, सिंपली यहाँ पर कोड डालिए P D ten and the prices will just start falling. So use the code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.